Hello everyone, teachingbiology में हम सभी का स्वागत करते हैं। एक नया नोटिस जो jkssb की तरफ से निकाला गया है, इसमें ये बताया जा रहा है कि कुछ चेंज जो हैं वो jkssb की तरफ से की गई हैं एडमिट admit cards को लेकर। ओके, जो एग्ज़ाम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर 2022 को होने वाले हैं वो भी computer based written test CBT। किन पोस्टों के लिए? Post of different departments advertised vide notification number four five six seven of two zero two zero and one two three five of two zero two one. अब इसमें क्या है, जो ई एडमिट कार्ड होगा वो इशू होगा टू लेवल्स में। कितने लेवल्स में होगा? टू लेवल्स में। पहले एक ही बार एडमिट एडमिट कार्ड जो था वो आ, आ, उसको निकाला जाता था। अब क्या है, अब एडमिट कार्ड जो है उसको दो बार आपको वेबसाइट के ऊपर विजिट करना है और देखना है, और दो दूसरी बार जो होगा वो आपको जो आप निकालोगे वो फाइनल होगा। ठीक है, देखिए admit cards for the candidate whose examination is scheduled twenty ninth of November 2022 shall be hosted on JKSSB official website. कहाँ, कब तक, कब से होगा? Twenty two, twenty two November 2022 to twenty fifth November 2022। This admit card is issued only to inform the candidate about the. अब इसमें क्या है, जो पहला एडमिट कार्ड आपको इशू होगा उसमें एग्ज़ाम सिटी के बारे में, एग्ज़ाम डेट के बारे में और एग्ज़ाम टाइम के बारे में बताया जाएगा। और जो फाइनल होगा लेवल टू एडमिट कार्ड जो निकाला जाएगा वो सिर्फ तीन दिन पहले निकाला जाएगा और ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर से ये आपको वेबसाइट के ऊपर मिलेगा। उस पे नेम और एड्रेस होगा एग्ज़ाम सेंटर का। ठीक है ना, एग्ज़ाम सेंटर का, एग्ज़ाम सेंटर कौन सा है वो कब आपको पता चलेगा, छब्बीस नवंबर को पता चलेगा। ठीक है, और कौन सा एड्रेस है, कहाँ आपको जाना है, सिटी पहले बताई बता दी जाएगी, क्योंकि किसी को बहुत दूर से जाना पड़ता है, आना पड़ता है, तो सिटी पहले बताई जाएगी। लेकिन उस सिटी के अंदर कौन सी जगह, कौन सा एरिया है जहाँ पर आपका एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा वो आपको सेकंड जो फाइनल लेवल एडमिट कार्ड आपको मिलेगा उसमें बताया जाएगा। ओके, उसके बाद क्या मेंशन किया गया है इस नोटिस में, Candidates can download their admit cards from the website using their application ID and date of birth. They must read the instruction contains therein carefully. Okay, date of birth लगाकर उसका पासवर्ड होगा, एप्लीकेशन आईडी इसके ऊपर से आईडी होगी। ठीक है, अगर किसी को डिफ़िकल्टी हो डाउनलोड में या इशू एडमिट कार्ड के रिलेटेड कोई भी इशू हो तो वो कॉन्टैक्ट कर सकता है jkssb जो हेल्प हेल्प डेस्क है जम्मू के लिए है zero one nine one two four six one three three five और श्रीनगर के लिए है zero one nine four two four three five zero eight nine. ये जो दो नंबर है हालांकि आज तक जब भी हमने कॉन्टैक्ट करने की कोशिश की किसी ने वहाँ से जवाब नहीं दिया। मैं भी अब वो जवाब दें, क्योंकि अब मैंने पिछले दो तीन दिन से मैंने फ़ोन तो किया नहीं है, लेकिन जब हम कभी करते थे कभी आज तक उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया है। अब स्टाफ भी चेंज हुआ है, तो होप फॉर the best, देखते हैं क्या होता है। The candidature of candidates claiming eligibility by misrepresentation, a concealment of any material fact, impersonate fraud shall be liable for cancellation and disciplinary action. कोई भी अगर आप गड़बड़ करोगे, छोटी सी भी गड़बड़ जो है वो आपको एग्ज़ाम से, आपका जो एग्ज़ाम है वो कैंसिल किया जाएगा, ठीक है, आपके ऊपर कोई ना कोई कार्रवाई की जाएगी। हालांकि जो रिसेंटली जो स्कैम हुए थे उनमें जो बच्चा भी शामिल है वो अब jkssb का एग्ज़ाम नहीं दे सकता है, ठीक है, अब उसकी जो लाइफ है पूरी स्पॉइल होगी। Okay, the board reserves the right to cancel the candidature of the candidate at any stage at which he is found ineligible. अब जो बोर्ड है उसको पूरे राइट्स हैं कि वो कैंसिल करेगा कैंडिडेट का जो गड़बड़ करेगा। The candidates are intimated that there shall be negative marking for wrong. और एक बात, minus zero point two five negative marking है और आप चार गलत करोगे तो आपका एक मार्क्स जो है वो कट जाएगा। The candidates are also advised to be touch with the JKSSB official website, क्योंकि कब एग्जामिनेशन के एडमिट कार्ड की अपडेट आ जाएगी तो आप उसके साथ जुड़े रहिएगा। ओके, स्टेप वाइज क्या करना है, अगर आपको डाउनलोड करना है एडमिट कार्ड, आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाना है jkssb.nic.in, वहाँ पे ऑप्शन होगा ई एडमिट कार्ड, लॉगिन करना है, यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। यूज़र नेम आपको मैंने पहले बताया एप्लीकेशन आईडी है और पासवर्ड आपका जो है वो डेट ऑफ बर्थ है। पहले साल लगाना है, फिर मंथ लगाना है, फिर डेट लगानी है, ये भी आप याद रखना। तो ये सब कुछ है, ठीक है। I hope अब थोड़ा बताऊंगा कौन कौन से जो डिपार्टमेंट्स हैं जिनके एग्ज़ाम होने वाले हैं। देखिएगा, ये है हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के कुछ एग्ज़ाम, ठीक है। जम्मू, सांबा, कठुआ, उधमपुर, रियासी, डोडा, किश्तवाड़, राजौरी, पुंछ, श्रीनगर, गांदरबल। Twenty ninth of February, sorry twenty ninth of November दो हज़ार बाईस को ये डेट है सीबीटी की, ठीक है। और टोटल पोस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। एडवर्टाइज नोटिफिकेशन नंबर जो आपका है वो फाइव ऑफ दो हज़ार इक्कीस है, आइटम नंबर छः सौ नब्बे, छः सौ इक्यानवे, छः सौ बानवे। तो आप यहाँ पे नीचे आपको मैं दिखाऊंगा और कौन से कौन से हैं, ठीक है। ये आप देखो जो एडवर्टाइजमेंट नंबर वन और ट्वेंटी वन जीरो जीरो फोर जो है जूनियर स्टेनोग्राफी जल शक्ति डिपार्टमेंट के अंदर है। हॉर्टिकल्चर हो, जल शक्ति डिपार्टमेंट हो, इंफॉर्मेशन में जो स्टेनोटाइपिस्ट है, लॉ जस्टिस पार्लियामेंट्री अफेयर्स, इसमें पंद्रह पोस्ट जो हैं इसके लिए, health and medical education junior stenographer, ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को है एग्ज़ाम, ठीक है। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में बहुत सारी हैं स्केल स्टेनोग्राफर, ठीक है, चाहे वो कुपवाड़ा हो, अनंतनाग, पुलवामा, गांदरबल, श्रीनगर, राजौरी, किश्तवाड़, इसका जो एग्ज़ाम है ट्वेंटी नाइन्थ को है। ओके, ट्राइबल अफेयर्स में जो स्केल स्टेनोग्राफर है, tribal affairs stenographer, finance junior scale stenographer, public work R and B में जो है स्टेनोग्राफर हैं, ठीक है, हायर एजुकेशन में स्टेनोग्राफर हैं। तो स्टेनोग्राफर का जो एग्ज़ाम है वो भी आने वाला है। ये टोटल दो सौ सतारह पोस्टें हैं, ठीक है।